Hello friends, welcome back to DigiSelfTech Friends, आप thumbnail देखकरके इस वीडियो पर आये होंगे और आपने इस वीडियो को thumbnail देखकरके ही किलिक किया होगा और आपको अच्छे से पता होगा कि आज की इस वीडियो में मैं किस टॉपिक पर बात करने वाला हूँ लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि आज की इस वीडियो में मैं किस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ गाइस एक जो मैसेज है जो बहुत ज़दा वाइरल हो रहा है, सभी के वाटसेप में जा रहा है सभी लोग बता रहे हैं कि इस टाइप के मेसेज उनको WhatsApp के थुरू मिल रहा है जिसमें लिखा हुआ है भारत सरकार द्वारा 5000 रुपे मिल रहा है अभी फॉर्म बरे 5000 रुपे लें हेल्थ मंत्रा ले द्वारा कोरोना फंड से मुझे भी मिला अगर आप भी 5000 रुपे लेना चाहते हैं तो नीचे दिये गए लिंक पर क्लिक करें यह कोरोना फंड की सहायता राशी है किरप्या ध्यान दें 5000 रुपे की राशी शिर्फ 26 जनवरी 2022 तक ही मिलेगा जल्दी फॉर्म बरे 5000 रुपे लें सब का साथ सब का विकास इस टाइब का जो मैसेज है बहुत ज़दा वायरल हो रहा है सभी लोगों के WhatsApp में पहुच रहा है आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर इस मैसेज के पीछे क्या सच्चाई है, क्या ये फेक मैसेज है या ये मैसेज रियल है क्या Government of India के थुरू जो Health Ministry है उसके दोरा ये जारी किया गया है ये जो इस Message में Link दिया हुआ है क्या इस Link पर क्लिक करना सेफ होगा आज की इस वीडियो में हम डेटेल में बात करने वाले हैं गैज वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से request है कि अगर आपने इस वीडि के लिए बता दू जब से ये COVID-19 का दोर चल रहा है तब से Government of India हो यानि भारत सरकार हो या राज की सरकार है किसी ना किसी तोर से लोगों की मदद करने में लगी हुई है तो जब Government की तरफ से कुछ ना कुछ स्कीम के तुरू लोगों को मदद की जाती है ऐसे में कुछ disturbing element है क कुछ ऐसे element है जो fraud करने वाले हैं जो fraudी लोग है इस टाइप के element active हो जाते हैं और इसी का सहारा ले करके वो आपके साथ ठगी करना चाहते हैं आपके साथ fraud करना चाहते हैं गाइस यह जो message है यह पूरी तरह से fake है इस message पर बिलकुल भी आप लोग धियान मत देना क्योंकि इसमें जो link दिया हुआ है guys आपकी जानकारी के लिए बता दो कि कभी भी बिना किसी जानकारी के किसी भी unknown link पर आप लोगों को click नहीं करना चाहिए क्योंकि आप लोग अगर बिना सोचे समझे किसी link पर आप click कर देते हैं और आपके उसी phone में आपका bank का access होता है तो कही न मेरा मकसद था इसी topic पर बात करना कि लोग unknown person किसी link को भेजते हैं और आपको उस link पर click करने के लिए बोलते हैं आपको उस phone को fill up करने के लिए बोलते हैं और जैसे आप fill up करते हैं आपका account access चला जाता है आपके mobile का laptop का या computer का data सारा access उनके पास चला जाता है और आपको वो पसंद आई होगी अच्छी लगी होगी helpful लगी तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक करने के साथ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन जरूर से दबा लीजी इससे आने वाली वीडियो की notification मिलती रहेगी तो फ्रेंस मिलते हैं अगले वीडियो म का बहुत बहुत ख्याल रखिये धन्यवाद जय हिंद